हाय दोस्तों, I tech में आप सभी लोगों का स्वागत है। कई लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट की है कि कोई ऐसी ऐप बताइए जिसमें हम फोटो में एनिमेशन इफेक्ट ऐड कर सकें। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी ऐप लेकर आया हूं जिसमें आप अपनी फोटो में एनिमेशन इफेक्ट ऐड कर सकते हैं और सोशल मीडिया पर धूम मचा सकते हैं। तो चलिए मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, बिना टाइम का वीडियो स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहना चाहूंगा, कभी तक आपने हमारा I tech channel subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और खास करके इस नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, क्योंकि अगर ये ऑन होगा तो जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो एग्जैक्ट उसी टाइम पर इस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं I tech. तो सबसे पहले आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी होगी जिसका नाम है X E F X photo animator. इस ऐप की लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वीडियो के एंड में दे दूंगा, वहां जाके डायरेक्ट आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। मगर पहले आप इस वीडियो को देख लीजिए। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद सिंपल है, आप इस ऐप को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो सिंपल है, आपको यहाँ पे गैलरी का आइकॉन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कीजिए और सीधे चले जाइए आप अपनी फोन की गैलरी में और वहां पर जाके किसी एक फोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं फटाफट एक फोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद आप अपने हिसाब से इसे क्रॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्रॉप के कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, तो आपको किस तरह का क्रॉपिंग करना है आप अपने हिसाब से देख लीजिए। क्रॉप करने के बाद आप देखेंगे नीचे कई सारी इफेक्ट आ चुकी है। इसके बाद आप जिस इफेक्ट को ऐड करना चाहते हैं सिंपल आप उस पर टैप कीजिए। टैप करते ही वो इफेक्ट आपकी फोटो पर ऐड हो जाएगी। आप इस इफेक्ट को जूम इन और जूम आउट दोनों कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं और फोटो में जहां चाहे वहां पर लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको कई सारी इफेक्ट मिल जाती है। अगर आप एक इफेक्ट पर दूसरी इफेक्ट ऐड करना चाहते हैं तब भी आप कर सकते हैं। सिंपल आपको इस प्लस वाला आइकॉन पे क्लिक करना होगा। इसके बाद आप दूसरी इफेक्ट को भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आप तीसरी इफेक्ट को भी ऐड कर सकते हैं। सब कुछ कंप्लीट होने के बाद अगर आप इस वीडियो या फिर इस गिफ्ट को सेव करना चाहते हैं तो सिंपल आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। इस आइकॉन पे क्लिक करने के बाद आप इसे वीडियो में भी सेव कर सकते हैं और गिफ्ट फॉर्मेट में भी सेव कर सकते हैं और सोशल मीडिया पे जो है वो शेयर भी कर सकते हैं।